Hey guys, welcome to StudyIQ. Now recently आपने कुछ आर्टिकल्स देखे होंगे, शायद news में भी सुना होगा कि Pakistan का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने एक ऑर्डर दिया है रिगार्डिंग Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर, और इस ऑर्डर को लेकर India ने प्रोटेस्ट जताया है और Pakistan के जो हाई कमिश्नर है टू India, इनको बुलाकर फॉर्मली प्रोटेस्ट लॉन्च किया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, India protest Pakistan top courts poll order on Gilgit Baltistan. तो डिस्कस करेंगे यहाँ पे इशू क्या है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin go to Google Play Store and download the StudyIQ education app. इस ऐप में आप हमारे वेरियस कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। आप यूपीएससी, बैंक, एसएससी किसी भी exam की तैयारी कर सकते हैं घर बैठे या कहीं भी विद StudyIQ education app. तो डाउनलोड करिए इसको आज ही। ना यहाँ पे आप देखोगे प्राइमरली आपको दो देश दिखेंगे, एक है Pakistan और दूसरा है India. और ये India का वैसे प्रॉपर मैप है, मगर अनफॉर्चुनेटली रियलिटी ये है कि बहुत सारा हिस्सा यहाँ पर Pakistan और china ने इलीगल तरीके से, गलत तरीके से ऑक्यूपाई कर रखा है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस मैप में आपको दिखेगा कि कितना हिस्सा china ने ऑक्यूपाई कर लिया है और कितना हिस्सा Pakistan ने ऑक्यूपाई कर रखा है। तो यहाँ पे आप देखोगे ये जो ग्रीन पार्ट दिख रहा है ये सारा, ये आज के समय Pakistan ने ऑक्यूपाई कर रखा है, और ये जो येलो पार्ट है ये चाइनीज़ ऑक्यूपेशन के अंडर है। हमारे हिसाब से ये जो सारा ग्रीन पार्ट जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, हम इसको कहते हैं Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो ये है। मगर Pakistan अपने दृष्टिकोण से इसको दो हिस्सों में बांट के देखता है। इनके हिसाब से जो ये नीचे का पार्ट है इसको ये लोग कहते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर, और जो ये ऊपर का पार्ट है इसको ये कहते हैं gilgit-baltistan. नाउ इसको और सिंप्लीफाई करने के लिए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। जिस तरीके से India में वेरियस स्टेट्स हैं, हमारे यहाँ महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, हरियाणा है, तमिलनाडु, उसी तरीके से Pakistan में चार प्रोविंस है। हालांकि प्रोविंस और स्टेट में डिफरेंस होता है, इस चीज़ को लेकर डिफरेंस होता है कि प्रोविंस ज़्यादा एसोसिएटेड, ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं विद द सेंटर, स्टेट्स में कुछ हद तक ज़्यादा पावर उनको मिलती है। मगर कॉन्सेप्ट समझने के लिए एक ईजी एक्सप्लेनेशन आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ कि जिस तरीके से India में स्टेट्स हैं उसी तरीके से Pakistan में भी चार प्रोविंस हैं, और ये प्रोविंसेस हैं बलूचिस्तान, केपीके, पंजाब और फाइनली सिंध। अब ये चार प्रोविंसेस के अलावा Pakistan कहता है कि इनके देश में दो ऑटोनॉमस टेरिटरी है। ऑटोनॉमस टेरिटरी का मतलब ये होता है एक ऐसा ज़मीन का टुकड़ा जो खुद को गवर्न कर सकता है, उसको फ्रीडम है कि वो खुद की गवर्नेंस करेगा और खुद के अफेयर संभालेगा, मगर फॉर द टाइम बीइंग जिस रिस्पेक्टिव कंट्री की हम बात कर रहे हैं उसके कंट्रोल में है, उसके अंडर ही आता है। तो Pakistan कहता है कि इनके पास दो ऑटोनॉमस टेरिटरीज हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर और gilgit-baltistan. तो मतलब कि Pakistan के हिसाब से ये जो दो इन्होंने ऑक्यूपाई कर रखे हैं पीसेस ऑफ लैंड, ये Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से भी उनके देश का पार्ट नहीं है। Pakistan कभी भी इन दोनों रीजन्स को पार्ट ऑफ Pakistan नहीं बुलाता, वो कहते हैं these are under Pakistan, मतलब कि Pakistan इनको एडमिनिस्टर कर रहा है। और आप अगर Pakistan का संविधान भी देखोगे, अब Pakistan में देखिए प्रॉब्लम यह है कि इनका जो संविधान है ये चार बार बन चुका है। जी हाँ, इनका संविधान तीन बार डिस्ट्रॉय हुआ, फिर अभी रिसेंटली ये बना है 1974 में। सबसे पहले इनका संविधान बना था 1956 में, ये कैंसिल हो गया because of कू। उसके बाद 1962 में एक संविधान बना, ये भी कैंसिल हो गया। मैं अमेंडमेंट की बात नहीं कर रहा, संशोधन की बात नहीं कर रहा, ओवरऑल संविधान ही कैंसिल हो गया। फिर 1970 में एक संविधान बना, वो भी कैंसिल हो गया। फिर रिसेंट जो इनका संविधान इस वक्त चल रहा है ये 1974 का कॉन्स्टिट्यूशन है। सो आप Pakistan के किसी भी संविधान का वर्जन देख लो, चाहे पुराना हो या फिर जो अभी इनका चल रहा है इस वक्त, कहीं भी इन्होंने अपने संविधान में ये नहीं लिखा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और gilgit baltistan इनके कंट्री का पार्ट है। तो अब हम यहाँ पे समझ गए हैं कि Pakistan ये कहता है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और gilgit baltistan इनके हिसाब से ऑटोनॉमस है। मगर यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये आता है कि Pakistan ने ऑटोनॉमी जो है आज़ाद जम्मू कश्मीर की वो काफ़ी हद तक बढ़ा रखी है, मगर मगर gilgit baltistan की ऑटोनॉमी आज के समय ऑलमोस्ट इन्होंने ख़त्म ही कर दी है। एक्चुअली आप लॉज के हिसाब से देखो तो ऑटोनॉमी कुछ बची नहीं है, वो मैं आपको भी समझाऊंगा कैसे। मगर आप अगर फैक्ट्स को देखो तो जो आज़ाद जम्मू कश्मीर है वहाँ पर Pakistan ने एक प्रेसिडेंट और एक प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर रखा है, वेराज gilgit baltistan का कोई प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर नहीं है। यहाँ पर एक चीफ मिनिस्टर है और एक गवर्नर है। दूसरी बात यहाँ पर आती है डेमोग्राफिक चेंज की। जो आज़ाद जम्मू कश्मीर है, जो वहाँ पर पॉपुलेशन पहले थी ऑलमोस्ट वही है, मगर जो gilgit baltistan है यहाँ पर Pakistan ने धीरे धीरे काफ़ी चेंजेस इंट्रोड्यूस किए थ्रू लॉज और ओवरऑल डेमोग्राफिक्स, मतलब कि पॉपुलेशन काफ़ी हद तक चेंज कर दी है। जो gilgit baltistan के नेटिव लोग थे आज के समय यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम बचे हैं। ज़्यादातर जो पंजाबी इनके लोग हैं फ्रॉम पंजाब प्रोविंस, उनको इन्होंने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। एक्चुअली 1984 में Pakistan ने एबॉलिश कर दिया था स्टेट सब्जेक्ट रूल। ये आसान भाषा में समझ लो, gilgit baltistan का आर्टिकल 35 ए था, तो जो कश्मीर में था ना आर्टिकल 35 ए कि इंडियन कोई और जो टेरिटरी का हो वो जम्मू कश्मीर में लैंड नहीं खरीद सकता अंडर आर्टिकल 35 ए, तो वैसा ही लॉ इनके पास था, इसका नाम था स्टेट सब्जेक्ट रूल। तो जो आर्टिकल 35 ए हमने 2020 में हटाया है, ये Pakistan ने 1984 में हटा दिया था और इससे पाकिस्तानी लोगों को ये फ्रीडम मिली कि वो gilgit baltistan में जा सकते हैं और वो लैंड परचेज कर सकते हैं। इसकी वजह से बहुत ही मैसिव डेमोग्राफिक चेंज हुआ और Pakistan का जो पंजाब प्रोविंस है वहाँ की बहुत सारी पॉपुलेशन gilgit-baltistan में बस गई। फिर उसके बाद Pakistan की सरकार ने एक और ऑर्डर इंट्रोड्यूस किया अगस्त 2009 में। इसका नाम था Gilgit Baltistan empowerment and self governance order. इसमें लिखा हुआ है कि एम्पावरमेंट होगी, सेल्फ गवर्नेंस होगी, मगर एक्चुअली में Pakistan ने ज़रा जो पावर है, जो डिसीजन मेकिंग आप कह सकते हैं अथॉरिटी है, वो प्रेसिडेंट और जो प्राइम मिनिस्टर है Pakistan के, उनको प्रोवाइड कर दी इस ऑर्डर में। इस ऑर्डर में पहले तो Pakistan ने ये कहा कि gilgit-baltistan में ये एक लेजिस्लेटिव असेंबली और gilgit-baltistan काउंसिल बनाएंगे, मगर दोनों जगह प्राइम मिनिस्टर का क्रिटिकल रोल होगा और लॉ मेकिंग प्रोसेस में प्राइम मिनिस्टर आसानी से इंटरफेरेंस कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस ऑर्डर के बाद gilgit-baltistan को एक स्पेशल स्टेटस मिल गया, एक सेमी प्रोविंशियल स्टेटस। तो मतलब कि शक्ति का केंद्रीकरण Pakistan ने यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा दिया और gilgit-baltistan को ज़्यादा सेंटर के करीब ये ले आए। फिर उसके बाद इनका एक और ऑर्डर आया था gilgit-baltistan रिफॉर्म ऑर्डर ऑफ 2018, जिसमें इन्होंने सिटीजनशिप की जो डेफिनेशन है ये और चेंज कर दी। इसमें उन्होंने ये भी ऐड कर दिया कि जो भी व्यक्ति जो आता है Pakistan सिटीजनशिप एक्ट 1951 के अंडर, वो भी यहाँ का सिटीजन माना जाएगा। तो बेसिकली डेमोग्राफिक चेंजेस जो 1984 में स्टार्ट हुए थे, इसको लार्ज स्केल पर पुश किया गया इन 2018। और साथ ही साथ इसमें gilgit-baltistan को यह भी कहा कि आप फॉरेन अफेयर्स या फिर डिफेंस से रिलेटेड कोई भी स्टेटमेंट नहीं दोगे अपनी असेंबली में, और प्राइम मिनिस्टर को यहाँ पर और ज़रा पावर मिल गई in various sectors like hydro power, energy and others. अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि फिर अब रिसेंटली क्या हुआ है, रिसेंटली क्या Pakistan ने कुछ बहुत बड़ा काम कर दिया है, क्या ये, अ, gilgit-baltistan का स्टेटस चेंज कर रहे हैं? रिसेंटली आप अगर देखें तो ज़रा बड़ा चेंज हुआ नहीं है। Pakistan की सरकार बस अपने सुप्रीम कोर्ट के पास गई और उन्होंने एक प्ली यहाँ पर यह रखी कि जो 2018 का ऑर्डर है वहाँ पर जो नए इलेक्शंस कंडक्ट कराने हैं इनको gilgit-baltistan में, उसका कोई प्रोविज़न नहीं है, तो इनको अनुमति दी जाए कि gilgit-baltistan में ये इलेक्शन कर पाए। अब यहाँ पे आप अगर ये वीडियो प्रॉपरली फॉलो कर रहे हैं तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि वेट वेट, ठीक है इन्होंने gilgit-baltistan में काफ़ी चेंजेस किए, मगर तब भी ये कम से कम एक सेमी ऑटोनॉमस रीजन तो है ही, यहाँ पर इनका खुद का हाई कोर्ट होना चाहिए। जो Pakistan का सुप्रीम कोर्ट है वो एक सेमी ऑटोनॉमस रीजन पर अपनी जजमेंट कैसे दे सकता है? वेल, इस पर भी मैं आपको बता दूं, 2019 में Pakistan सुप्रीम कोर्ट का जो आप कह सकते हैं जुरिस्डिक्शन है, ये इन्होंने बढ़ाकर उसमें gilgit-baltistan को भी ले आए थे। हालांकि आज़ाद कश्मीर को फिर भी इससे दूर रखा। तो इससे आप समझ गए होंगे कि gilgit-baltistan ऑलमोस्ट आज के समय इन्होंने Pakistan का पार्ट ही बना लिया है, डेमोग्राफी चेंज कर दिए हैं। और अब रिसेंटली ये बस सुप्रीम कोर्ट के पास गए थे, Pakistan की गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट के पास गई थी कि हमको इलेक्शन कराने हैं यहाँ पर, तो आप इसकी अनुमति दे दो। तो उन्होंने कहा ठीक है, आप यहाँ पे इलेक्शन करवा लो for the chief minister's post. अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि फिर India ने यहाँ पर प्रोटेस्ट क्यों किया? देखो, India का यहाँ पे व्यू ये है, जो बिल्कुल सही व्यू है, कि जो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहाँ पर कोई भी डिसीजन, कोई भी जजमेंट Pakistan लेता है वो गलत है, क्योंकि ये इंडियन टेरिटरी है। यहाँ पर अगर कोई भी निर्णय होगा वो India की तरफ से होगा, ना कि Pakistan की तरफ से। तो India ने यहाँ पर जो प्रोटेस्ट दिया है उसमें पहली बात तो India ने यहाँ पर यह बोली है कि ये जो एरिया जिसमें आप ये सब कर रहे हैं, इलेक्शन की बात कर रहे हैं, ये हमारा एरिया है, आप इस एरिया से जो अपनी फोर्सेज है वापस ले लो, ये एरिया राइटफुली बिलोंग करता है रिपब्लिक ऑफ India को। और इससे पहले भी Pakistan ने जब भी gilgit-baltistan में कोई भी चेंज किया है, चाहे वो 2009 का ऑर्डर हो, उससे पहले 1984 का चेंज हो, जब भी इन्होंने कुछ चेंज किया है gilgit-baltistan में तो India का प्रोटेस्ट आया है। और सिमिलरली इस बार भी India ने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है, क्योंकि India की जो पॉलिसी है ये काफ़ी हद तक कंसिस्टेंट है। और India ने स्पेसिफिकली यहाँ पर मेंशन किया है 1994 का resolution in the Indian parliament, जहाँ पर हमने अपनी जो पोजीशन है रिगार्डिंग जम्मू कश्मीर ये क्लियर कर दी थी कि ये पार्ट हमारा है और इसको हम एक दिन वापस लेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि ठीक है, जो रिसेंटली जो कुछ हुआ है ये समझ में आ गया यहाँ पर, मगर Pakistan ये कर क्यों रहा है? धीरे धीरे ये gilgit-baltistan की जो ऑटोनॉमी है इसको क्यों छीन रहा है? वेरएस जो आज़ाद जम्मू कश्मीर है वो काफ़ी हद तक ऑटोनॉमस है, वहाँ पर प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर सब बरकरार हैं। वेल, देखिए इसका बहुत ही सिंपल आंसर है, china और china Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर। क्योंकि आप अगर Pakistan का मैप देखो तो gilgit-baltistan बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सोच कर देखिए, अगर जब India Pakistan अलग हुए थे उस टाइम India अग्रेसिवली ये जो एरिया है ये कैप्चर कर लेता, तो आज के समय रीजन की जो पूरी पॉलिटिक्स है, जो जियो पॉलिटिक्स है, ये कम्प्लीटली डिफरेंट होती। Pakistan china की कोई बॉर्डर ना होती, ये आपस में ट्रेड ना कर पाते, it would have made a huge difference. तो Pakistan के लिए जो gilgit-baltistan वाला एरिया है it is very much important. इसको ये प्रॉपरली अपना प्रोविंस इसलिए नहीं बना रहे क्योंकि इससे यूएन में जो इनका केस है वो बिल्कुल ही ज़ीरो हो जाएगा। हालांकि काफ़ी हद तक उसको लॉस ऑलरेडी हो चुका है, मगर ये अभी भी ये मान के चल रहे हैं कि अगर इस एरिया को इन्होंने बिल्कुल Pakistan का प्रोविंस मान लिया तो जो कश्मीर की जो पूरी स्ट्रगल है इनके हिसाब से, जो इनका एक वर्जन है कि कश्मीर की स्ट्रगल है और ये आज़ादी दिलाएंगे पूरे एरिया को, ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सो इसलिए Pakistan ने अभी के लिए क्या किया है कि gilgit-baltistan की जो ऑटोनॉमी है ये ऑलमोस्ट ख़त्म कर दी है, ताकि china कंफर्टेबल फील करे यहाँ पर इन्वेस्ट करने में। क्योंकि china को देखिए इवेंचुअली काफ़ी हद तक एप्रीहेंशन थी कि ये अगर इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं और ये जो सड़क है यहाँ पर इस तरीके से gilgit-baltistan से गुजरेगी, और china को यहाँ पर बिल्कुल पता है कि ये एक डिस्प्यूटेड एरिया है और India क्लेम करता है इस एरिया को, तो उनको भी पहले कुछ हद तक एप्रीहेंशन थी कि यहाँ से cpec को ये गुजारे या ना गुजारे। मगर Pakistan ने काफ़ी एश्योरेंस दी, उन्होंने ये कहा कि इसकी जो ऑटोनॉमी है हम काफ़ी हद तक ख़त्म कर देंगे, जो डेमोग्राफी है ये चेंज कर देंगे ताकि जो चाइनीज़ कंपनीज हैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते वक्त सेफ फील करे। और सिंस देखिए Pakistan ने यहाँ पर अपना जो कंट्रोल है ये बढ़ा लिया है, इसकी वजह से ही china के सोल्जर्स आज के समय इस एरिया में डिप्लॉयड हैं। 2010 में, आज से काफ़ी साल पहले, 10 साल पहले, न्यूयॉर्क टाइम्स में एक बहुत ही अच्छी रिपोर्ट छपी थी।
उसमें उन्होंने रिवील किया था आज से 10 साल पहले कि जो gilgit-baltistan एरिया है वहाँ पर टोटल 7000 से लेकर 11000 चाइनीज सैनिक है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये आर्टिकल का नाम है China's discreet hold on Pakistan northern borderlands. ये आप सर्च करोगे गूगल पे तो ये आर्टिकल आपको मिल जाएगा। और by the way same news को विकीलीक्स ने भी कवर किया था बाद में, 2011 के इनके केबल्स हैं, ये जूलियन असांज की विकीलीक्स की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये केबल है, यहाँ पे उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स के आर्टिकल की बात करी और फिर उन्होंने खुद भी कंफर्म किया है और वेरियस सोर्सेज से ये भी कह रहे हैं कि बिल्कुल बहुत से चाइनीज सोल्जर्स आज के समय ये gilgit-baltistan में मौजूद हैं। सो इन सब फैक्टर्स की वजह से Pakistan के लिए gilgit-baltistan काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रेगुलरली इसकी जो ऑटोनॉमी है ये इरोड कर रहे हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है, अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि जिस आप कह सकते हैं अग्रेसिव नेचर से Pakistan ने प्रोटेस्ट किया था India के अगेंस्ट, जब हमने यहाँ पर, अ, जम्मू कश्मीर में बॉर्डर चेंज करी थी और, अ, कुछ जो आर्टिकल्स थे वो रिमूव किए थे, क्या उस हद तक India यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहा है या नहीं? खैर इसी नोट पे वीडियो खत्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आपको कुछ क्लैरिटी मिली होगी, काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.